नमस्कार, मैं हूं काजल मिश्रा। स्वागत है आपका N1 Live पर। हिमाचल प्रदेश से जुड़ी खबरों को लेकर हम रोजाना आपसे मिलते हैं और इन खबरों पर विस्तार से चर्चा भी करते हैं। आज भी हम कुछ खबरों के साथ आपके साथ रूबरू हो रहे हैं और हमेशा की तरह आज मेरे साथ मौजूद है मेरे सहयोगी और सीनियर जर्नलिस्ट संजय मल्होत्रा जी। स्वागत है सर आपका हमारे शो पर।
बहुत बहुत शुक्रिया आपका काजल।
हिमाचल में ये साल चुनावी साल है। चुनाव लगातार नजदीक आते जा रहे हैं और इसके साथ साथ राज्य में सियासी सरगर्मियां भी तेजी पकड़ रही हैं। आज की खबरें जिन पर हम चर्चा करने वाले हैं उनका संबंध भी हिमाचल के राजनीति से है। तो क्या है ये खबरें, आइए जानते हैं संजय मल्होत्रा जी से। सर, तो ये हिमाचल में जो इस वक्त खबर आ रही है उसमें से मेन मुद्दा क्या है?
हिमाचल की अगर हम आज की खबरों की बात करें काजल, तो अब क्या है कि हिमाचल आपको मालूम है कि चुनावों की तरफ बढ़ रहा है।
जी।
नवंबर में विधानसभा के चुनाव होने हैं, तो सियासी सरगर्मियां जो हैं, वो सियासी गतिविधियां जो हैं वो तेज़ी पकड़ रही हैं।
जी। जी।
तो ज़्यादातर हम जब भी चर्चा करते हैं तो हम वहाँ की सियासत को लेकर, वहाँ की राजनीति को लेकर और वहाँ के जो सियासतदान हैं वो क्या कर रहे हैं उनको लेकर हम बात करते हैं। तो आज की अगर हम बात करें तो इस समय जो सबसे महत्वपूर्ण खबर हमारे सामने है वो आने वाला विधानसभा सत्र है।
जी।
परसों से यानी कि 10 तारीख से ये विधानसभा सत्र शुरू होने वाला है। ये इसलिए महत्वपूर्ण है क्योंकि ये इस सरकार का शायद अंतिम विधानसभा सत्र रहने वाला है, क्योंकि नवंबर में चुनाव है तो ये मानसून सत्र है।
जी।
चार सिटिंग्स इसमें होनी है, चार दिन ये चलना है, 10 तारीख से लेकर 13 तारीख तक ये चलेगा। तो ये एक मौका है सरकार के पास भी और विपक्ष के पास भी अपनी बात को लोगों तक पहुंचाने का, अपनी बात को हाईलाइट करवाने का।
जी।
सरकार के पास मौका रहेगा कि वो जो आखिरी समय में अगर कोई कानून बनाना चाहती है, कोई नया बिल लाना चाहती है तो उसके ऊपर काम कर सकती है।
जी।
वहीं विपक्ष की तरफ से कोशिश रहेगी कि जो मुद्दे वो सड़कों पर उठा रहे हैं उनको विधानसभा के पटल में भी वो उठा पाएँ। तो इस तरह से दोनों तरफ से ये एक बहुत ही अहम जो है वो सत्र रहने वाला है, सेशन रहने वाला है। और आज इसको लेकर विधानसभा के जो अध्यक्ष हैं विपिन परमार, विपिन सिंह परमार, उन्होंने आज एक पत्रकार वार्ता भी की है, मीडिया के साथ वो रूबरू हुए हैं और उन्होंने एक मोटी मोटी जानकारी जो है इस सत्र को लेकर वो दी है।
जी। जी।
तो जिसमें उन्होंने ये बताया है कि कितने प्रश्न जो हैं वो पूछे जाने हैं, क्योंकि प्रश्नकाल काफ़ी महत्वपूर्ण रहता है।
जी।
तो जो जानकारी उन्होंने दी है उसके मुताबिक तीन सौ सड़सठ, थ्री हंड्रेड सिक्सटी सेवन कुल सवाल जो हैं वो पूछे जाने हैं, जिसमें कुछ स्टार्ड होंगे, कुछ अनस्टार्ड होंगे। और उसके अलावा कई कॉलिंग अटेंशन मोशंस और एडजर्नमेंट मोशंस भी जो विपक्ष के सदस्यों की तरफ से दिए गए हैं, उनके ऊपर भी चर्चा होगी। हालांकि उनको स्वीकार किया जाएगा या नहीं स्वीकार किया जाएगा, उसको उसको लेकर बाद में कोई फैसला जो है स्पीकर की तरफ से लिया जाता है।
जी।
लेकिन निश्चित तौर पर कुछ ना कुछ लो जो कॉलिंग अटेंशन मोशंस हैं, ध्यानाकर्षण प्रस्ताव हैं या काम रोको प्रस्ताव हैं, उनके ऊपर चर्चा इस दौरान में हो सकती है। जहाँ तक विपक्ष का सवाल है, विपक्ष कई मुद्दों को इस दौरान में उठाने की कोशिश करेगा। वहीं सरकार की तरफ से कोशिश रहेगी कि वो ज़्यादा से ज़्यादा अपनी जो अब तक की उनकी उपलब्धियां हैं उनके बारे में विधानसभा में चर्चा करवाए।
जी।
जो विधायक हैं, सत्ता पक्ष के विधायक हैं, उनकी तरफ से कोशिश रहेगी कि ऐसे मुद्दे ऐसे मुद्दे लाए जाएं जिस पर सरकार अपना एक सकारात्मक छवि लोगों के बीच में ले ले जा सके। वहीं विपक्ष की तरफ से, जो कि कांग्रेस है मुख्यतः, कांग्रेस की तरफ से कोशिश रहेगी कि सरकार को घेरेबंदी कहाँ की जा सकती है, किन मुद्दों को लेकर सरकार को घेरा जा सकता है, उन मुद्दों को लिया जाए।
जी। जी, जैसा कि सर आपने बताया कि कांग्रेस की ये रणनीति रहेगी कि किन मुद्दों को लेके, तो और ये मौजूदा सरकार का ये आखिरी विधान सत्र भी है, तो आपको क्या लगता है कि इस सत्र में कांग्रेस की क्या रणनीति रहेगी?
जी आ, बिल्कुल, कांग्रेस के लिए ये सत्र बहुत महत्वपूर्ण है और क्योंकि कांग्रेस विपक्ष में है और हिमाचल में आपको मालूम है कि वहाँ पर रवायत रही है कि अक्सर पार्टी रिपीट नहीं होती है।
जी। जी।
हमेशा जो है जो विपक्ष में होता है वो सत्ता में उसको आने का मौका मिलता है। तो कांग्रेस को भी लग रहा है कि शायद ये रवायत चलती रहेगी, ये परंपरा जारी रहेगी, तो उनके पास उनको मौका लग रहा है कि हमें मिलेगा।
जी।
जहाँ तक मुद्दों का सवाल है, कई ऐसे मुद्दे हैं जिनको लेकर कांग्रेस जो है वो सरकार के ऊपर हमलावर हो सकती है।
जी।
ख़ास तौर पर आपको याद होगा कि पुलिस भर्ती का पेपर लीक का जो मामला था, उस मामले को लेकर सरकार के खिलाफ जो है कांग्रेस इस मुद्दे को लेकर चर्चा करवा सकती है, इस मुद्दे पर सरकार को घेरा जा सकता है।
जी।
उसके अलावा जो वित्तीय स्थिति है प्रदेश की, वो उसको लेकर भी कांग्रेस जो है वह सरकार के ऊपर हमले बोल सकती है। इस समय हिमाचल के ऊपर कर्जा जो है वो काफ़ी बढ़ गया है, करीब सत्तर हज़ार करोड़ के आसपास कर्जा बताया जा रहा है और खर्चे बहुत ज़्यादा हैं।
जी।
अभी तक एरियर की हमने पीछे भी बात की थी, एम्प्लॉइज़ को 2016 से जो बढ़े हुए वेतनमान थे उनका जो एरियर्स है वो उनको नहीं मिल दिया गया है, वो करीब दस हज़ार करोड़ रुपए का खर्चा सरकार के सिर के ऊपर है। तो वो वाला मुद्दा भी है, उसके ऊपर भी बात कांग्रेस की तरफ से की जा सकती है।
जी।
और फिर बागवान जो है वो लगातार जो है वो सड़कों पर हैं, कई तरह की उनकी समस्याएं हैं। उनको लग रहा है कि उनका जो व्यवसाय है वो एक लाभप्रद व्यवसाय नहीं रहा है।
जी।
उनका जो लाभ है, उनका मुनाफा जो है वो लगातार कम होता जा रहा है और सेब की खेती हिमाचल प्रदेश में घाटे का सौदा बनती जा रही है।
जी।
और उसका मुख्य कारण ये है कि जो इनपुट कॉस्ट्स है वो बहुत ज़्यादा बढ़ रही है। हालांकि सरकार की तरफ से कुछ तजवीज़ात की गई हैं इसको लेकर, लेकिन फिर भी जो है बागवान जो है वो खुश नहीं है, एप्पल ग्रोअर्स जो हैं वो खुश नहीं हैं और ये वाला भी एक मुद्दा रहेगा।
जी।
और उसके अलावा प्रदेश में कई सड़कों की जो हालत है वो बहुत ज़्यादा अच्छी नहीं है, ख़ासतौर पर जो लिंक रोड्स हैं, नेशनल हाईवेज़ पे तो स्थिति फिर भी थोड़ा ठीक है, लेकिन जो जिला स्तर पर जोड़ जोड़ने वाली सड़कें हैं या आगे तहसील स्तर पर जोड़ने वाली सड़कें हैं वो बहुत खस्ता हाल हैं। तो वो मुद्दे भी जो है इंफ्रास्ट्रक्चर से जुड़े मुद्दे भी जो है वो उन, उनके ऊपर भी चर्चा होगी और वहाँ भी कांग्रेस जो है अगर चाहेगी तो सरकार को घेर सकती है।
जी। जी।
तो ये मुद्दे जो है मुझे लगता है कि विधानसभा में रहने वाले हैं।
जी। जी। सर, जैसा कि हिमाचल में विधानसभा चुनाव भी जल्द शुरू होने वाला है, वैसे तो भाजपा के साथ आम आदमी पार्टी भी है, कांग्रेस भी है, लेकिन इस वक्त टक्कर लगता है कि भाजपा और कांग्रेस के बीच में ज़्यादा है। क्योंकि आपने देखा होगा कि बीते रोज कांग्रेस की सक्रियता भी ज़्यादा नजर आ रही है फिलहाल और पार्टियों से, आम आदमी पार्टी से कांग्रेस की सक्रियता जैसी भाजपा की वैसी है, क्योंकि बीते रोज सुखविंदर सुक्खू ने भी प्रेस कॉन्फ्रेंस किया था। केंद्र से भी कई बड़े नेता शिमला की तरफ प्रस्थान कर रहे हैं, वो शिमला की तरफ रुख कर रहे हैं। आपको क्या लगता है कि इस चुनाव के लिए कांग्रेस पूरी तरह से बिगुल बचा चुकी है?
आ, बिल्कुल काजल, अब बहुत समय नहीं रह गया है।
जी।
आप जानते हैं कि अगस्त का महीना चल रहा है और आधा अगस्त लगभग बीतने को है, तो सितंबर और अक्टूबर दो महीने बीच में हैं जिसमें कांग्रेस को जो है वो ऑन ग्राउंड काम करना है, या यहाँ तक कि भाजपा को भी उसके लिए काम करना होगा।
जी। बिल्कुल।
तो आम आदमी पार्टी भी जैसा कि आपने कहा कि उसकी तरफ से भी सरगर्मियाँ रहेंगी, तो ये सरगर्मियाँ तो अब अगले दो तीन महीने में रहने वाली हैं।
बिल्कुल।
हम जब भी चर्चा किया करेंगे तो हमें रोज़ इन इन बातों को लेकर चर्चा करनी होगी।
जी।
कांग्रेस का जो आपने हाल का जो मुद्दा उठाया, तो कल कांग्रेस की एक्चुअली कोर कमेटी की पहले बैठक थी और उसके बाद फिर जनरल हाउस था। कोर कमेटी की बैठक कल थोड़ा लेट शुरू हुई क्योंकि कल आपको मालूम था मालूम है कि नीति आयोग की बैठक भी थी, तो उसमें कई बड़े नेता वहाँ पर थे।
जी।
चूँकि भूपेश बघेल जो कि छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री हैं, उनको इन चुनावों के लिए ऑब्जर्वर नियुक्त किया गया है, तो वो वहाँ पर बिजी थे।
जी।
सचिन पायलट जो कि राजस्थान के उप मुख्यमंत्री हैं, वो भी हिमाचल प्रदेश के चुनावों के लिए उनको प्रभारी बनाया गया है, सह प्रभारी बनाया गया है।
जी।
प्रभारी तो राजीव शुक्ला हैं शायद, और इसके अलावा और भी बड़े जो बाहर से केंद्र से आने या दूसरे राज्यों से आने वाले नेताओं में प्रताप सिंह बाजवा हैं, उनको भी वहाँ के लिए जिम्मेदारी दी गई है।
जी।
गुर गुरकीरत कोटली हैं पंजाब से ही, उनको भी दी गई है। तो ये लोग वहाँ पर थे। कोर कमेटी में हिमाचल के बड़े नेता थे जिनकी बैठक देर रात हुई और उसके बाद जनरल हाउस की बैठक आज हुई है। जनरल हाउस से हमारी मुराद होती है कि उसमें जितने भी सदस्य रहते हैं, जितने भी पदाधिकारी प्रदेश में होते हैं पार्टी के, वो लगभग सारे के सारे उसमें भाग लेते हैं। तो वो काफ़ी विशाल सभा एक तरह से हो जाती है और उसमें नेताओं को, जो स्थानीय नेता हैं उनको अपनी बात कहने का मौका मिलता है और वहीं जो बड़े नेता हैं जो बाहर से आए हैं या प्रदेश में जो पार्टी का नेतृत्व कर रहे हैं उनको भी अपने कार्यकर्ताओं की नब्ज़ टटोलने का मौका मिलता है।
जी। जी।
तो वो आज की जो जनरल हाउस है उस लिहाज से काफ़ी इम्पोर्टेंट मीटिंग कही जा सकती है।
जी।
इसमें ये देखना होगा कि हवा किस तरफ जा रही है, कार्यकर्ता किन मुद्दों को चाहते हैं कि पार्टी अपना मुद्दा बनाए, किस नेता को वो चाहते हैं कि उनका वो नेता बने, क्योंकि आपको पता है कि हिमाचल में बाकी राज्यों की तरह वहाँ भी जो क्लेमेंट्स हैं, जो दावेदार हैं उच्च पद के लिए या मुख्यमंत्री पद के लिए दावेदार हैं, उनमें कांग्रेस में भी तीन चार नाम हैं।
जी।
तो उनमें कौन फ्रंट रनर हो सकता है, कौन आगे जा सकता है, इस चीज़ का अंदाज़ा भी इन मीटिंग से लगता है। और दूसरा सबसे बड़ी बात, जनरल हाउस की मीटिंग के बाद एक मोबिलाइजेशन जो है वो कार्यकर्ताओं की हो जाती है, तो उस लिहाज से भी ये काफ़ी इम्पोर्टेंट मीटिंग है। और उसके बाद मीडिया को भी भूपेश बघेल की तरफ से संबोधित किया गया है, जिसमें उन्होंने कांग्रेस की जो रणनीति रहने वाली है उसके बारे में भी चर्चा की है। तो वो हम पहले ही आपसे चर्चा कर चुके हैं कि ये जो मुद्दे हैं जिनके ऊपर वो, जिनको विधानसभा में कांग्रेस उठाने की कोशिश करेगी, उनको सड़कों पर भी उठाया जाएगा, लोगों के बीच में भी ले जाया जाएगा।
जी। जी। जी।
तो इस तरह से आने वाले समय में स्थितियां जो हैं वो काफ़ी रोचक रहने वाली हैं हिमाचल प्रदेश में, और सियासी सरगर्मियां लगातार बढ़ने वाली हैं। रोज़ाना नेताओं की तरफ से जो है वो रैलीज़ की जाएंगी, लोग बयानबाजी होगी, तो ये सिलसिला अब चलता रहेगा।
जी। जी सर, जैसा कि हमने कांग्रेस के चुनाव से रिलेटेड बात की, अब हम बात करते हैं सर बिजली कर्मचारी जो कि हड़ताल पर है। पहले भी खबर आ चुकी थी कि वो अनिश्चितकालीन हड़ताल पर थे, लेकिन फिर एक आई है कि बिजली कर्मचारी हिमाचल में हड़ताल पर हैं। सर, वो क्या ऐसी मुद्दे हैं, क्या ऐसी वजह है जो उन्हें बार-बार हड़ताल करना पड़ता है?
देखिए, वैसे तो कई स्थानीय मुद्दे हैं, उनके वेतनमानों के मुद्दे हैं, वो, लेकिन ये जो मुद्दा एक बहुत बड़ा मुद्दा जो है, जो एक जिसके ऊपर एक तरह से कर्मचारियों को, को अपने अस्तित्व का मुद्दा लगता है, वो ये है कि इस विधानसभा सत्र में एक विशेष बिजली बिल जो है वो सरकार लाने की मंशा रखती है।
जी। जी। जी।
कर्मचारियों को लग रहा है कि उस बिल के आ जाने के बाद, संशोधन हो जाने के बाद उस बिल में जो जो वर्तमान बिल है जो बिजली विभाग है वो निजीकरण के रास्ते की तरफ बढ़ जाएगा और बिजली के वितरण का, बिजली ख़ासतौर पर वितरण का जो है काम जो है, डिस्ट्रीब्यूशन का काम जो है वो निजी हाथों में चला जाएगा और कर्मचारी जो हैं निश्चित तौर पर इसका विरोध कर रहे हैं।
जी।
उनको लगता है कि ऐसा अगर होता है तो उनके हितों पर कुठाराघात होगा, उन, उनकी उनकी पेंशन्स के ऊपर असर पड़ सकता है, उनकी जॉब सिक्योरिटी के ऊपर असर पड़ सकता है और काफ़ी लोगों को की नौकरी जा भी सकती है, रिट्रेंचमेंट भी हो सकती है।
जी।
तो इस तरह की कई उनको उनके मन में डर है, तो उसको लेकर कर्मचारी जो है वो लगातार सरकार के साथ विरोध में खड़े हैं, कोशिश हो रही है, तो उसी को लेकर ये हड़ताल है।
जी।
देखना यह है कि ये हड़ताल कितनी कामयाब रहती है, सरकार के ऊपर इसका असर कोई रहता है या नहीं रहता है, ये आने वाला समय बताएगा।
जी सर, अभी जैसे कि खबर आई कि हिमाचल में अब बारिश की ज़रा बात कर लेते हैं, हिमाचल में बारिश का कहर भी बढ़ता जा रहा है, क्योंकि दूसरी तरफ चंबा जिले में बादल फटने की घटना सुबह में ही हो चुकी और लैंडस्लाइड की भी जो घटनाएं हैं वो लगातार बढ़ती जा रही हैं। अभी बरसात के सीजन में और भी सीज़न, अभी बरसात सीज़न में दिन बचे हुए हैं महीने, लेकिन फिर भी ये अभी बादल फटना, लैंडस्लाइड की घटनाएं ये कंटिन्यू जारी है, तो इस बारे में आप क्या कहना चाहेंगे?
जी बिल्कुल, ये खबर जो है चंबा ज़िले से आई है।
जी।
एक तो जो सलूणी एक जगह है, वहाँ पर गांव है, उसके आसपास के क्षेत्र में दो तीन बार बादल फटने की घटना हुई है और इसमें एक बच्चे की, एक पंद्रह साल के किशोर की मौत की खबर भी है।
जी।
इसके अलावा कई घर भी वहाँ पर तबाह हुए हैं और उसके बाद एक बार ये भी खबर है कि जो मनाली, जो शिमला से किन्नौर का रास्ता है, जो जिसको हम इंडो तिब्बतन बॉर्डर रोड भी कहते हैं, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट रोड है, उस पर भी भावानगर के पास लैंडस्लाइड की वजह से वहाँ पर भी जाम लग गया है, वहाँ पर भी सड़क अवरुद्ध हो गई है। तो लैंडस्लाइड का जो मसला है वो ख़ास तौर पर बरसातों के दिनों में उसका कोई तोड़ फ़िलहाल नज़र आ नहीं रहा है। उसकी सबसे बड़ी वजह तो ये है कि एक बहुत ही फ्रेजाइल इकोलॉजी इकोलॉजी है हिमाचल प्रदेश की, और उसके बाद वहाँ पर बहुत ज़्यादा कंस्ट्रक्शन एक्टिविटी चल रही है, सड़कों के ऊपर काम हो रहा है, तो सड़कों की कटाई हो रही है और कई जो है कंस्ट्रक्शन एक्टिविटीज़ हो रही हैं।
जी।
तो इन सब का असर जो है वो निश्चित तौर पर जो है इन हालातों के ऊपर पड़ता है, लैंडस्लाइड की घटनाएं बढ़ती हैं।
जी।
और सबसे जो चिंता की बात यह है कि जो मौसम विभाग की अगर हम बात सुने तो अगले आने वाले दिनों में जो है एक बार फिर से जो मानसून की एक्टिविटीज़ हैं वो तेज़ होने वाली हैं। करीब दस ग्यारह के बाद से माना जा रहा है कि एक बार फिर से मानसून काफ़ी एक्टिव रहेगा। तो अगर ऐसा रहता है तो आशंका है कि ये घटनाएं और भी होंगी, और भी कई स्थानों पर जो है वो बादल फटने की घटना हो सकती है या लैंडस्लाइड्स की घटना हो सकती है, तेज़ बारिश, बाढ़ आने की हो सकती है। तो निश्चित तौर पर हिमाचल में हिमाचल वासियों को काफ़ी अलर्ट रहना होगा, सरकार को भी पूरी तरह से सचेत रहना होगा, सजग रहना होगा और जो डिज़ास्टर मैनेजमेंट के उनके जितने भी टूल्स हैं, जितने भी उनके उपाय हैं, वो उन सब वो सब उनको करके रखने होंगे ताकि कम से कम जान और माल का नुकसान हो।
जी। जी, बहुत बहुत धन्यवाद सर हमारे साथ जुड़ने के लिए। आज हमने जाना विधानसभा सत्र के बारे में, कांग्रेस की रणनीति के बारे में भी हमने जाना और बिजली कर्मचारी के हड़ताल के क्या कारण है उसके बारे में भी हमने चर्चा की, साथ में मौसम के विभाग विभाग के बारे में भी हमने जाना। ऐसे ही तमाम खबरों के साथ छोटे-छोटे मुद्दों पर चर्चा करने के लिए मिलते रहेंगे हम आपसे रोजाना। तब तक के लिए देखते रहिए N1 Live.